हेलो स्टुडेंट्स, वेल्टम टू अन्लाइन क्लास, आज नाइन क्लास इंग्लिश में बुक बिहाइट से पढ़ाया जा रहा है, आज पढ़ेंगे लेस्न एट अध्याय आठ, इसका नाम है संतोष यादर, आपको स्टुडेंट याद होगा कि इनका नाम परवता रोहन चंकिला में से जुड़ा होगा, यह बहुत अच्छी माहा की खिलाड़ी गई ही, तो पुर्शा तो उसे विश्वाव से नहीं गई होगा, कि वह दिनिया की सबसे उंची चोटी पर खाली है, यह संतोष यादर जी के संबन में जो है, यह स्टोरी दी गई है, पर वान जा झारी है, बबीज़ किस रकार खाल उंची चोटी चोटी करasi अपने जो और दीश का है न रोश्मर पर पुर्ण की किüst किस प्रपव जदेश का है, यह संतो Anyway. तो पार बंकने टूम है. एक उदाहरं द्वारा ये शो कर रहा है कि जो यंग गर्न संटोश को ये सारी चीज़ें जो हैं गाउं की चीज़ें क्यों पसंद रहा है। The example is that she did not hold a dog with age traditions with regards to wearing clothes. एक उदाहरं द्वारे मालूम किया गया है कि उन्हें गाउं की जो बेशभूशा है वो पसंद नहीं। वो अपने ही मतलब पसंद के जो हैं कपड़ों को सिलेक्ट करती है। Why was Santosh sent to the local school? Santosh को जो है क्यों गेज़ गया एक लोगल स्कूल में. Santosh parents were rich. Lendons, they could send Santosh to a school in a nearby gallery but they sent her to the village school. Santosh dedicated to file to the system. Santosh के जो parents थे, वो बहुत rich family से थे और उहोंने जो school है, पास में जो school दिली में था, वहां के school में उसको पढ़ा जाए। When did she leave home for Delhi and why? कब जो है वहां? Will he say, कब जो है हो गई और क्यों? She got admission in a school in Delhi and refused to be married so early, she worked to earn money for her education. At last her parents agreed to pay for her education. उसका admission school में दिली के school में जोकतर आया और उसने शादी से मना किया कि वह आगे पढ़ना चाहती थी, आगे बढ़ना चाहती थी और पैसे पमाना चाहती थी. और स्की पैरेंस की क्या कर दिली थी, help कर देती है, चीक्षा की शेक्षा की थी. Question 4. How did Santosh begin to climb mountains? So, Santosh अग शुरू जो है चड़ना, चोर्ती पचाना शुरू कपकी है. She began to climb hills, she did it when she dedicated to check why the village is climbing. The hills managed, then she took admissions to Kutthakashi Institute of Mountainary. She began to an expedition every year. Question 5. What accidents during the Everest expedition show Santosh concern for her team match? So, team के जो साथ की साथ ही थे, उन्हों नहीं कैसे इस तीच को, जो है, experiment किया. One climber, ले जाइन एक साउट होनी. जो पहला जो था, यक्ती वो था सालक से. Santosh provided him a special care. उसने, Santosh की बहुत बदद की और विशेश जो है साउधानी रखते थे. Another climber, मुमन से, जो अदर जो थे, परवता हो ही, वो क्या रखते थे? Would he have died head? Santosh not, वो चावाते के लिए तिर्कुल ना आंके बदे. Santosh not shared her oxygen with him. उसके लिए oxygen shared her oxygen to save him from her share death. पर्शन 6, Tantosh Yadav got into the record books. Both time sheets carried R-E-C-O-R-E. Mr. Mount Everest, what were the reasons for this? Answer, she said a record as the only woman to have conquered the Everest twice. Also, she is the only Indian woman in the world to have set such a record. Santosh Yadav ने एक तो लोग महिदा होने किनाते ही है, विश्व में record बनाना. इता सबसे उंची चोटी पे, पहुत सक्ती और भावत देश को, जो है वो पसित तर सक्ती है. कि डिपकल रट्स मेलिंग? आज इसकी तुगार्स हैं, इनके आपको पतावकार्न समगिर्व, दिश्व की कि अपयर्स मेलिंग, आज इसकी तुगार्स है. इनके आपको homework देनी ही, यह आपको मेनी इसको लिखना है, इसको लिखना है, इनके आपको homework में आपको इसके जो अर्थ है, वो लिखना है, तो देखिए, I-D-O-L-I-S-E, idolize, मता होता है फूजना, इसको लिखना है, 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 इसको लिखना ह नेक्स्ट है इस अपिरिंग मतलब होता है ओजल होना नेक्स्ट है एंडिक्योरेंस मतलब होता है सहन शीलता नेक्स्ट है आरेपी आईटी रेपिड यह निजा पेजी से नेक्स्ट है सुडबल म आईटी समिच का मतलब तश्रीका संबील है नेक्स्ट है इस आर्मे मतलब मतलब होता है शान्त करने वाला नेक्स्ट है सी ओ एल ओल तब है वाटी ठीक है ओके यह आपको याद करना या लिखना है ठीक है